हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel UV competitions में स्वागत है। मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से बड़ी खुशखबरी। साथियों, मेरे राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने आगामी सभी भर्ती परीक्षाओं का संशोधित परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा वर्ष 2024-25 एवं प्रस्तावित वर्ष 2025-26 में होने वाली सभी भर्ती परीक्षाओं का Exam calendar जारी कर दिया है। मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष श्री आलोक राज जी ने कहा था कि जून 2026 तक आयोजित होने वाली 70 भर्ती परीक्षाओं का Exam calendar जारी किया जाएगा और उन्होंने कर भी दिया। और इस बार के Exam calendar में कुछ खास है आप सभी के लिए। जैसा कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष श्री आलोक राज जी ने बताया था, उन्होंने कहा था कि इस बार के Exam calendar में Exam की डेट के साथ-साथ मेरिट लिस्ट जारी होने की डेट भी बताई जाएगी। ये टेंटेटिव डेट होगी कि कब मेरिट लिस्ट जारी होगी किस Exam की। इस भर्ती परीक्षा के संशोधित कैलेंडर में अक्टूबर 2024 से और जून 2026 तक होने वाली कुल 70 भर्ती परीक्षाओं को शामिल किया गया है। आइए जानते हैं कौन-कौन सी भर्ती परीक्षाएँ शामिल है, कौन सी भर्ती परीक्षा सीईटी से होगी, कौन सी नॉन सीईटी होगी, क्या भर्ती परीक्षा ऑफलाइन मोड पर होगी या ऑनलाइन मोड पर होगी और किस डेट को होगी और साथ ही साथ उनका रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। आइए बात करते हैं सबसे पहले समान पात्रता परीक्षा सीईटी सीनियर सेकेंडरी लेवल 2024, जो कि राजस्थान राज्य की तीसरी सबसे बड़ी भर्ती परीक्षा होने जा रही है। यह भर्ती परीक्षा ऑफलाइन मोड पर 22 अक्टूबर 2024 से 24 अक्टूबर 2024 तक आयोजित होगी और इसकी मेरिट लिस्ट 24 फरवरी 2025 को जारी की जाएगी। जूनियर इंस्ट्रक्टर मैकेनिक डीजल 18 नवंबर 2024 को सीबीटी मोड पर। Junior instructor computer lab and IT lab 19 नवंबर 2024 को। जूनियर इंस्ट्रक्टर एम्प्लॉयबिलिटी स्किल कौशल 19 नवंबर 2024 को।
Junior instructor refrigeration and air conditioning technician 20 नवंबर 2024 को, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड मैकेनिक 20 नवंबर 2024 को, junior instructor workshop calculation and science 22 नवंबर 2024 को, जूनियर इंस्ट्रक्टर इलेक्ट्रीशियन 22 नवंबर 2024 को, जूनियर इंस्ट्रक्टर इंजीनियरिंग ड्राइंग 23 नवंबर 2024 को, जूनियर इंस्ट्रक्टर फिटर 23 नवंबर 2024 को आयोजित करवाई जाएंगी। और इन भर्ती परीक्षाओं का रिजल्ट 23 मार्च 2025 को जारी होगा। ये सभी भर्ती परीक्षा सीबीटी या ऑफलाइन मोड पर होंगी। सीबीटी तब होगी जब आवेदन यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म कम है तो सीबीटी होगा और एप्लीकेशन फॉर्म ज़्यादा है तो ऑफलाइन मोड पर होंगी। आगे बात करते हैं, इन भर्ती परीक्षाओं का विज्ञप्ति यानी कि एडवर्टाइजमेंट जारी हो चुका है। 11 नंबर पर है animal attendant direct recruitment exam यानी कि पशु परिचर सीधी भर्ती परीक्षा 2023, नॉन सीईटी एग्जाम 1 दिसंबर 2024 से 3 दिसंबर 2024 को तक ऑफलाइन मोड पर और 3 अप्रैल 2025 को रिजल्ट। अब बात करते हैं junior instructor exam solar technician electrician 5 जनवरी 2025 को, वायरमैन 5 जनवरी 2025 को, information and communication technology system maintenance 6 जनवरी 2025 को, ड्राफ्टमैन सिविल 6 जनवरी 2025 को, मैकेनिकल मोटर व्हीकल 7 जनवरी 2025 को, वेल्डर 7 जनवरी 2025 को, प्लम्बर 8 जनवरी 2025 को, कॉस्मेटोलॉजी 8 जनवरी 2025 को, टर्नर 9 जनवरी 2025 को, सेविंग टेक्नोलॉजी 9 जनवरी 2025 को और computer operator and programming assistant COPA 10 नवंबर 2025 को आयोजित होंगे। ये सीबीटी या ऑफलाइन मोड पर होंगे और इनकी रिजल्ट की संभावित तिथि 10 मई 2025 है। आइए आगे बात करते हैं। लिपिक ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2024 टंकण परीक्षा यानी कि टाइपिंग टेस्ट 20 जनवरी 2025 से 24 जनवरी 2025 तक नॉन सीईटी एग्जाम और रिजल्ट जारी होगा 10 मार्च 2025 को। कनिष्ठ अभियंता जूनियर इंजीनियर और जूनियर इंजीनियर के एग्जाम कौन कौन से हैं? विद्युत electrical degree, junior engineer electrical diploma, junior engineer electric mechanical degree, junior engineer mechanical diploma. तो मेरे प्यारे साथियों, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल डिग्री और डिप्लोमा का एग्जाम 6 फरवरी 2025 को ऑफलाइन मोड पर, junior engineer mechanical degree and diploma का एग्जाम 7 फरवरी 2025 को, जूनियर इंजीनियर डिप्लोमा और डिग्री मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल 8 फरवरी 2025 को ऑफलाइन मोड पर और डिप्लोमा वाला 10 फरवरी 2025 को। और मेरे प्यारे साथियों, इसके अलावा जूनियर इंजीनियर सिविल डिग्री 11 फरवरी 2025 को, जूनियर इंजीनियर सिविल डिप्लोमा 11 फरवरी 2025 को आयोजित होगा। और इन सभी एग्जाम्स का रिजल्ट 11 जून 2025 को जारी किया जाएगा और ये सभी एग्जाम ऑफलाइन मोड पर होंगे और नॉन सीईटी होंगे। अब बात करते हैं जूनियर इंजीनियर कृषि एग्रीकल्चर, इसका एग्जाम 22 फरवरी 2025 को ऑफलाइन मोड पर होगा और 22 जून 2025 को रिजल्ट जारी होगा। खनिज कार्यदेशक ग्रेड सेकंड सीधी भर्ती परीक्षा 2024 नॉन सीईटी एग्जाम 23 फरवरी 2025 को ऑफलाइन मोड पर और 23 जून 2025 को रिजल्ट जारी। सर्वेयर सीधी भर्ती परीक्षा 2024 नॉन सीईटी 23 फरवरी 2025 को ऑफलाइन मोड पर और 23 जून 2025 को रिजल्ट जारी। शीघ्रलिपिक निजी सहायक ग्रेड सेकंड संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2024 टंकण परीक्षा non CET exam typing test 18 मार्च 2025 से 22 मार्च 2025 तक आयोजित, 6 मई 2025 को रिजल्ट। और मेरे प्यारे साथियों, इन सभी भर्ती परीक्षाओं 1 से लेकर 35 नंबर तक की सभी भर्ती परीक्षाओं के एडवर्टाइजमेंट जारी हो चुके हैं। यदि ये सिर्फ भर्ती परीक्षा ही होनी है, इनके लिए कोई नया एडवर्टाइजमेंट जारी नहीं होगा। अब आगे आने वाली जो भर्ती परीक्षाएं हैं उन सभी के लिए नया एडवर्टाइजमेंट जारी होगा। जैसे जेल प्रहरी सीधी भर्ती परीक्षा 2024 नॉन सीईटी एग्जाम 12 अक्टूबर 2025 को रिजल्ट जारी, ऑफलाइन मोड पर एग्जाम 9, 11 और 12 अप्रैल 2025 को आयोजित होगा। पटवारी सीधी भर्ती परीक्षा 2025 सीटी ग्रेजुएशन लेवल पर आधारित 10 मई 2025 और 11 मई 2025 को आयोजित होगी। एडवर्टाइजमेंट अभी जारी होगा क्योंकि सीईटी ग्रेजुएशन लेवल का रिजल्ट आएगा और इसका टेंटेटिव डेट जो है मेरिट लिस्ट की वह 11 सितंबर 2025 है। ब्लॉक प्रोग्राम ऑफिसर, अब आती है कॉन्ट्रैक्ट बेस है, जिसमें ब्लॉक प्रोग्राम ऑफिसर जिसका एग्जाम और सोशल वर्कर इनका एग्जाम 2 जून 2025 को, हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेटर का 3 जून 2025 को, सीनियर काउंसलर का 3 जून 2025 को, डाटा एंट्री ऑपरेटर का 4 जून 2025 को, प्रोग्राम असिस्टेंट या जूनियर प्रोग्राम असिस्टेंट का 4 जून 2025 को, फार्मा असिस्टेंट का 5 जून 2025 को, फीमेल हेल्थ वर्कर का 5 जून 2025 को, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर सीएचओ का 6 जून 2025 को, नर्स कॉन्ट्रैक्ट बेसिस इनका 6 जून 2025 को। ये सभी भर्तियाँ कॉन्ट्रैक्ट बेसिस है और इन सभी भर्तियों का रिजल्ट 13 अक्टूबर 2025 को जारी होगा और सभी भर्ती परीक्षाएँ ऑफलाइन मोड पर आयोजित करवाई जाएँगी। अब आइए आगे देखते हैं। Public health care nurse contract basis 8 जून 2025 को, नर्सिंग ट्रेनर 8 जून 2025 को, अकाउंटेंट असिस्टेंट 9 जून 2025 को, साइकेट्रिक केयर नर्स 9 जून 2025 को, रिहेबिटेशन वर्कर 10 जून 2025 को, साइकोथेरेपिस्ट असिस्टेंट 10 जून 2025 को, मेडिकल लैब टेक्नीशियन 11 जून 2025 को, कंपाउंडर आयुर्वेद 11 जून 2025 को, ऑडियोलॉजिस्ट 12 जून 2025 को, बायोमेडिकल इंजीनियर सोलह जून सॉरी बारह जून 2025 को, सेक्टर हेल्थ सर्वेयर सुपरवाइजर 13 जून 2025 को। सभी एग्जाम्स ऑफलाइन मोड पर आयोजित होंगे। एडवर्टाइजमेंट अभी जारी होगा 2025 के लिए और साथियों मेरे 13 अक्टूबर 2025 को इनका रिजल्ट जारी होगा। ग्राम विकास अधिकारी सीधी भर्ती परीक्षा 2025 ग्रेजुएशन लेवल सीईटी आधारित 11 जुलाई 2025 से 12 जुलाई 2025 तक आयोजित ऑफलाइन मोड पर और 12 अक्टूबर 2025 को रिजल्ट जारी होगा। पुस्तकालय अध्यक्ष ग्रेड थर्ड संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2024 नॉन सीईटी एग्जाम 27 जुलाई 2025 को आयोजित ऑफलाइन मोड पर 27 अक्टूबर 2025 को रिजल्ट जारी। प्लाटून कमांडर सीधी भर्ती परीक्षा 2025 ग्रेजुएशन बेसिस सीईटी आधारित 11 अगस्त 2025 और 12 अगस्त 2025 को आयोजित और 10 जनवरी 2026 को result. Reserve days for boards exam in eight shift non CET 18 सितंबर 2025 से 21 सितंबर 2025 तक, 21 जनवरी 2026 को रिजल्ट जारी, ऑफलाइन मोड पर एग्जाम। प्रयोगशाला सहायक संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2024 नॉन सीईटी एग्जाम 2 जनवरी सॉरी 2 नवंबर 2025 से 4 नवंबर 2025 तक, 4 मार्च 2026 को रिजल्ट जारी, offline mode exam. Reserve days for boards exam in four shift non CET 22 नवंबर 2025 से 23 नवंबर 2025 को, 23 मई 2026 को रिजल्ट जारी, ऑफलाइन मोड एग्जाम। और मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की बड़ी खुशखबरी। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने आगामी भर्ती परीक्षाओं के साथ साथ आगामी सीईटी ग्रेजुएशन लेवल और सीईटी सीनियर सेकेंडरी लेवल का भी Exam calendar जारी कर दिया। सीईटी ग्रेजुएशन लेवल एग्जाम 2025 26 दिसंबर 2025 से 28 दिसंबर 2025 तक आयोजित होगा और 28 जून अप्रैल 2026 को रिजल्ट आएगा।
कृषि पर्यवेक्षक सीधी भर्ती परीक्षा 2025 नॉन सीईटी 25 जनवरी 2026 को आयोजित होगी और 25 मई 2026 को रिजल्ट आएगा। समान पात्रता परीक्षा सीनियर सेकेंडरी लेवल 2025 20 फरवरी 2026 से 22 फरवरी 2026 तक और मेरिट लिस्ट 10 जून 2026 को जारी। पर्यवेक्षक महिला सीधी भर्ती परीक्षा 2025 सीईटी ग्रेजुएशन लेवल परीक्षा ऑफलाइन मोड पर 8 मार्च 2026 को आयोजित और 8 जून 2026 को रिजल्ट। एलडीसी ग्रेड सेकंड कनिष्ठ सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2025 सीनियर सेकेंडरी लेवल सीईटी पर आधारित 9 मई 2026 से और 10 मई 2026 को आयोजित होगी और 9 अक्टूबर 2026 को रिजल्ट। कर सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2025 नॉन सीईटी 28 जून 2026 को आयोजित, 28 दिसंबर 2026 को रिजल्ट। तो मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से कितनी भर्ती परीक्षा है? 70 भर्ती परीक्षाओं का Exam calendar जारी किया गया है। ये भर्तियां जून 2026 तक Exam की हैं। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने आगामी भर्ती परीक्षाओं का Exam calendar जारी किया है। 1 से 23 और 35 पर अंकित परीक्षाओं के विज्ञापन जारी हो चुके हैं, बाकी के विज्ञापन जारी होंगे। साथियों मेरे, मेरिट लिस्ट घोषित की जाएगी दी गई तिथि या दी गई डेट से पहले। विधि एवं प्रशासनिक व अन्य अपरिहार्य कारण के अलावा प्रयास होगा राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का। यदि एप्लीकेशन फॉर्म कम है तो Exam ऑनलाइन या सीबीटी मोड होगा और एप्लीकेशन फॉर्म ज्यादा है तो Exam ऑफलाइन मोड पर होगा। किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए बने रहे और जुड़े रहे आपके अपने YouTube channel UV competitions के साथ। नवीन एवं अद्यतन सूचनाओं की जानकारी के लिए बोर्ड की वेबसाइट www.rsmssb.rajasthan.gov.in का अवलोकन करते रहें। कमेंट करें, आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर मिलेगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का।